अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you physics class 9th। आज हम पढ़ेंगे Chapter 6 Work and Energy का topic 6.6 Inter conversion of energy. आपको नाम से पता चल रहा है inter conversion of energy means के Energy का चेंज होना एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म के अंदर, ठीक है। तो इसको स्टडी करने के लिए हम चलते हैं बोर्ड की तरफ। Topic number 6.6 inter conversion of energy. Energy का एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज होना, that is energy can not be destroyed but it can change from one form to another form. Energy कभी भी खत्म नहीं होती, डिस्ट्रॉय मतलब कि खत्म कभी भी नहीं होती, लेकिन वो एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज हो सकती है, ठीक है। अब जैसा कि for example rub your hands, ठीक है। अब मैं अपने हाथों को जब मैं इस तरह से रब करता हूं, हम सर्दियों में अक्सर अपने हाथों को इस तरह से रब किया करते हैं, ठीक है। अब इसमें एक्चुअली देखें आप कि मेरी मस्कुलर Energy जो है वो चेंज हो रही है किसमें, हीट Energy में, ठीक है। अब अक्सर ऐसा होता है कि हम कहते हैं यार हम थक गए हैं, हमारे अंदर Energy नहीं है, हमारे अंदर Energy खत्म हो गई है, तो नो डाउट वो एक्चुअली हमारी Energy जो है वो कन्वर्ट हो चुकी होती है किसी और फॉर्म के अंदर, ठीक है। अब जैसे हम के रब your hands की एग्जांपल हम ले रहे थे, ठीक है, कि अब हम हाथों को रब करते हैं। अब इसमें बेसिकली Energy कन्वर्जन जो है वो किस तरह से है, ठीक है, या आप देख सकते हैं लाइक फॉर एग्जांपल के हमारी मस्कुलर Energy थी, मस्कुलर Energy हमारी कन्वर्ट हो गई मैकेनिकल Energy में। कैसे? मैंने हाथों को रब किया, that mean कि मैं अब हाथ क्या है मेरे मोशन में है, हरकत में है, तो वहां पर जो चीज मोशन में होती है, हरकत में होती है, वहां पर मैकेनिकल Energy होती है। That mean मेरी मस्कुलर Energy convert हो गई मैकेनिकल Energy में। अब ये मैकेनिकल Energy फर्दर कन्वर्ट हो जाएगी हीट Energy में, ठीक है। और इस तरह से हमारे हाथ जो हैं वो गर्म हो जाते हैं, जो अक्सर हम सर्दियों में इस तरह से हम करके अपने हाथ जो है वो गर्म किया करते हैं, ठीक है। I hope आपको अब यहाँ पे कन्वर्जन समझ आ रही होगी कि मस्कुलर Energy जो है वो कन्वर्ट हो रही है मैकेनिकल Energy में, और मैकेनिकल Energy जो है वो फर्दर कन्वर्ट हो रही है हीट Energy में। तो ये एक सिंपल सी एग्जांपल थी Inter conversion of energy की। तो अब हम एक और एग्जांपल डिस्कस करते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर लाइक एक पहाड़ सा बना दी है। अब ये जो एक साइकिल मैंने यहाँ छोटी सी बनाई है, इस साइकिल वाले ने यहां से इस तरह से पहाड़ ऊपर चढ़ना है और यहां से इस तरह से नीचे आना है, ठीक है। अब होगा क्या कि ये साइकिल वाला जब फोर्स लगाएगा, अपनी एफर्ट देगा, तो ही ये साइकिल ऊपर से यहां तक आ जाएगी, ठीक है। अब दैट मीन जब ये साइकिल वाला फोर्स लगा रहा है तो अब ये क्या कर रहा है, Energy इन कर रहा है, ठीक है, अपनी एफर्ट्स लगा रहा है, अपनी फोर्स लगा रहा है, अपनी Energy जो है, अपनी मस्कुलर Energy, अपनी मैकेनिकल Energy जो है वो इस में पुट कर रहा है, वो दे रहा है, तो उसको हम कहेंगे कि यहाँ पे Energy इन हो रही है। अब जैसे ही ये साइकिल चढ़ के ऊपर यहां पर टॉप पर आ जाएगी, जब भी चीज हाइट पर होती है वहां पर कौन सी Energy होती है, पोटेंशियल Energy होती है, ठीक है। तो हाइट पर इस जगह हम कह सकते हैं कि इस जगह जो Energy है वो हमारी पोटेंशियल Energy होगी, ठीक है। अब फर्दर ये साइकिल जो है वो नीचे की तरफ आएगा, जब ये नीचे की तरफ आएगा तो इसको कोई एफर्ट्स नहीं लगानी पड़ेंगी, वो साइकिल खुद ब खुद आ जाएगा। अब वो खुद ब खुद चीज जो मूव कर रही है, ठीक है, अब वो खुद ब खुद कैसे कर रही है, एक्चुअली शुरू में जो आपने Energy इन की थी वो उस Energy को यूज करते हुए वो साइकिल नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि इस जगह Energy जो है वो आउट हो रही है, ठीक है, Energy आउट हो रही है, तो इस जगह Energy आउट हो जाएगी, ठीक है। This stands for potential energy, ये जगह, और इस जगह पे Energy हमारी सारी आउट होगी, और इस तरह से वो आउट होते हुए जैसे ही वो साइकिल नीचे आ जाएगी तो नीचे इस जगह पे हम कह सकते हैं कि इस जगह पे काइनेटिक Energy होगी, ठीक है। जो भी चीज ऑब्वियसली देखें Energy कन्वर्ट हो रही है, पोटेंशियल Energy जो है वो हाइट पे थी, जब वो नीचे आ जाएगी तो वहां पर पोटेंशियल Energy जो है वो कन्वर्ट हो जाएगी काइनेटिक Energy में। तो ये भी एक सिंपल सी एग्जांपल थी Inter conversion of Energy की। अब हम एक मेन एग्जांपल डिस्कस करते हैं जिसका रिलेशन जो है वो आपके नेचर के साथ भी है, तो उसको डिस्कस करने के लिए हम चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। जी, तो अब नेचुरल प्रोसेस जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is rain, बारिश। आपने अक्सर देखा होगा कि लाइक समंदर की बात करते हैं, एक ओशन की बात करते हैं, या किसी, किसी भी ऐसी जगह की जहां पर पानी जमा है, ठीक है, उस पर सनलाइट पड़ रही होती है। सन में बेसिकली हम यहां पे कह सकते हैं कि सन में लाइट Energy भी है और हम कह सकते हैं कि सन में हीट Energy भी है। अब ये रेज जब सन के ऊपर, पानी के ऊपर जब ये फॉल करेंगी इसकी रेज, तो वो क्या करेंगी कि पानी के टेम्परेचर को इंक्रीज कर देंगी। ठीक है, पानी जो भी सरफेस पे होगा, ठीक है, उसका टेम्परेचर आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। That means हम ये कह सकते हैं कि इस जगह पर इसकी जो थर्मल Energy है वो इंक्रीज कर रही है। ठीक है, अब पानी की जो थर्मल Energy है वो इंक्रीज कर रही है। अब ये हो कैसे रहा है, हीट Energy जब इस पे फॉल कर रही है, उसके फॉल करने से थर्मल Energy जो है वो इंक्रीज करती है। अच्छा, आपको ये भी चीज मालूम होगी कि पानी हमेशा जो बॉटम में होता है वो ठंडा होता है, लेकिन जो सरफेस पे होता है, पानी जो ऊपर होता है वो थोड़ा सा गर्म होता है। Because क्यों, क्योंकि सनलाइट जो है वो डायरेक्टली उसके ऊपर फॉल कर रही है सरफेस के ऊपर, तो वो जो सरफेस पे पानी होगा उसका टेम्परेचर एज कंपेयर टू जो बॉटम में होगा उससे ज्यादा होता है। ठीक है, तो सिर्फ सरफेस का जो थर्मल Energy है वो इंक्रीज कर जाएगी, और अब एक टाइम आएगा जब थर्मल Energy इतनी इंक्रीज कर जाएगी कि वो थर्मल Energy जो है वो पानी के वाटर वेपर्स बनाना शुरू कर देगी और पानी जो है वो वाटर वेपर्स बन के वो ऊपर जाना शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब let's suppose कि मैं कहता हूं कि यहां पर ये वाटर वेपर जो है वो इस तरह से बन के पानी ऊपर की तरफ जा रहा है। ठीक है, अब ये वाटर वेपर जब बन के ऊपर की तरफ जाएंगे तो ये ऊपर जाकर ये जमा होना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, इस तरह से। ठीक है, एंड सो ऑन, सारे इस जगह पे पानी सारा वाटर वेपर्स की फॉर्म में जमा होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब जब ये वाटर वेपर इस तरह से जमा हो जाएंगे, ये कंडेंस्ड हो जाएंगे आपस में, अब क्योंकि इन वाटर वेपर्स की थर्मल Energy पहले बहुत ज्यादा थी, जब ये ऊपर आ जाएंगे जहां पर टेम्परेचर भी कम होता है, थोड़ा सा कोल्ड होता है वो जगह, ठीक है, तो अब वो जगह जहां पर कोल्ड होगी वहां पर उसकी थर्मल Energy जो है अब वो कम होना शुरू हो जाएगी। अब जब थर्मल Energy कम होगी उसकी, तो आहिस्ता आहिस्ता ये जो बादल होते हैं ये बरसना शुरू कर देते हैं, और जब वो बरसेंगे तो इस तरह से दोबारा से वो पानी बन के और वो बारिश की फॉर्म में वो दोबारा से वो नीचे पानी आ जाएगा। ठीक है, अब ये एक पूरा साइकिल है। फिर अगेन जो है वैसे ही सन जो है वो उसको पानी को दोबारा इंक्रीज करेगा, उसका टेम्परेचर, थर्मल Energy फिर से इंक्रीज होगी, अगेन वाटर वेपर्स बनेंगे और इस तरह से वाटर वेपर्स बन के ऊपर जाके वो क्लाउड्स बना देंगे, और वो क्लाउड जो है दोबारा से जब टेम्परेचर कम होगा दोबारा से वो बारिश की शक्ल में वो दोबारा से पानी सारा नीचे आ जाएगा। ठीक है, अब ये पूरा एक साइकिल है, एक नेचुरल प्रोसेस है। अब इस पूरे नेचुरल प्रोसेस में Energy का चेंज होना ठीक है, ये किस तरह से है, अब ये हमारा मेन टॉपिक है, इसको हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, अब जैसा कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे डिस्कस किया था कि हीट Energy जो है वो जब पानी की सरफेस पे पड़ती है तो वहां की थर्मल Energy को वो इंक्रीज कर देती है। ये थर्मल Energy वाटर वेपर्स बन के ऊपर जाते हैं और ऊपर जाके, क्योंकि अब हाइट की बात आ गई है, जब जो भी चीज हाइट पे होती है that means वहां पर पोटेंशियल Energy होती है। ठीक है, अब बेसिकली प्रोसेस क्या है यहाँ पे, एक हीट Energy है that convert into a thermal energy and then again thermal energy converted into potential energy. ठीक है, अब वो पोटेंशियल Energy जैसे ही वाटर वेपर्स का टेम्परेचर कूल डाउन होता है और वो कूल डाउन होके वो बारिश की फॉर्म में नीचे आता है पानी सारा। ठीक है, अब जैसे ही वो नीचे आएगा, नीचे आके पानी जो है वो बहना शुरू हो जाता है। जब बहने का मतलब ये है कि वो पानी मोशन में है और जो चीज़ मोशन में होती है हम ये कह सकते हैं कि उसमें काइनेटिक Energy होती है। तो हम ये कह सकते हैं कि इस पानी के अंदर नीचे आकर इस पानी में काइनेटिक Energy जो है वो होगी। ठीक है, तो अब पोटेंशियल Energy जो है वो फर्दर कन्वर्ट हो गई काइनेटिक Energy में। अगर मैं इसको ड्रॉ करूं तो हीट Energy जो है वो कन्वर्ट हो रही है थर्मल Energy में, थर्मल Energy convert हो रही है पोटेंशियल Energy में, एंड पोटेंशियल Energy convert हो रही है काइनेटिक Energy में। ठीक है, और इस तरह से ये Inter conversion of Energy है जिसकी वजह से एक नेचुरल प्रोसेस है, ऑटोमेटिकली ये चल रहा है। ठीक है, अब इसमें अगर हम देखें तो Energy जो है, हमने जो पहली लाइन स्टार्ट की थी कि energy can not be destroyed, तो Energy कहीं पर भी डिस्ट्रॉय नहीं हो रही, खत्म नहीं हो रही, बल्कि वो एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज हो रही है। Heat energy converted into thermal energy, thermal energy converted into potential, potential energy, and potential energy converted into kinetic energy. ठीक है, और इस तरह से ये है inter conversion of energies. I hope आपको ये सब कुछ क्लियर हो गया होगा। अब एक छोटी सी चीज हम नेक्स्ट पेज पे डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि है Soil Erosion. ठीक है, Soil Erosion जो है वो बोर्ड में अक्सर एज अ शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है। ठीक है, तो उसको डिस्कस करने के लिए हम चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। जी, Soil Erosion, पहले इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं। The flowing water wash away soil particles of rocks is known as soil erosion. ठीक है, यहां पर एक वर्ड मिसिंग है, is known as soil erosion. आपने अक्सर नोट किया होगा जब बारिश होती है तो हमारी जो, अ, गलियां हैं, हमारी जो गलियात हैं, हमारी जो सड़कें हैं वो बिल्कुल धुल कर साफ हो जाती हैं। ठीक है, अब हमेशा होता क्या है कि उन सड़कों के ऊपर या उन रोड्स पर ऊपर मट्टी की एक लेयर जो है वो पड़ी होती है, ठीक है, जिसकी वजह से हमें वो सड़क जो है काफ़ी मैली मैली सी नज़र आ रही होती है, गंदी नज़र आ रही होती है। लेकिन वो जो सॉइल की लेयर जो ऊपर पड़ी है उनमें बहुत से न्यूट्रिएंट्स होते हैं, बहुत से मिनरल्स होते हैं जो कि हमारे लिए इम्पॉर्टेंट भी हैं। लेकिन जब बारिश का पानी आता है और जब वो बारिश का पानी बह रहा होता है तो वो अपने साथ उस मट्टी की लेयर को भी अपने साथ वो बहा कर ले जाता है, ठीक है। और इसकी वजह से हमें लगता है कि हमारी जो रोड्स हैं, जो हमारी सड़कें हैं, वो काफ़ी साफ़ हो गई हैं, ठीक है। नो डाउट वो सब कुछ साफ़ तो हो जाती हैं, लेकिन वो हमारे उसके साथ साथ बहुत से न्यूट्रिएंट्स, बहुत से मिनरल्स जो हैं वो भी बहा कर ले जाती हैं। इस प्रोसेस को हम कहते हैं Soil Erosion, ठीक है। और इसके अलावा Energy जब भी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट होती है, ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि जितनी परसेंटेज Energy की पहले मौजूद थी बाद में भी उतनी ही परसेंटेज Energy की मौजूद होगी। लाइक फॉर एग्जांपल, अगर Energy की परसेंटेज पहले हमारे पास let's suppose 50% है, जैसे हमने पिछले बोर्ड पर डिस्कस किया था, ठीक है, कि हमारे पास हीट Energy थी और वो हीट Energy कन्वर्ट हो गई थर्मल Energy में, तो अगर मेरे पास 50% हीट Energy थी तो 50% थर्मल Energy में कन्वर्ट हो जाएगी, and same as it is 50% thermal energy जो है वो कन्वर्ट हो जाएगी 50% ऑफ पोटेंशियल Energy में, और सेम ऐसे ही 50% पोटेंशियल Energy जो है वो कन्वर्ट हो जाएगी 50% ऑफ काइनेटिक Energy में, ठीक है। तो Energy जो है वो बिल्कुल डिस्ट्रॉय नहीं होती, वो हमेशा एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। तो I hope आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा, Inter conversion of Energy, कि Energy जो है वो कैसे एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट होती है। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।